Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे नेताजी सुभाष यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी की। सो, इनकी तरफ से नोटिफिकेशंस आए हुए हैं। येस, ये दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर है एंड पहले NSIT था ये। ओके, सो इनकी तरफ से नोटिफिकेशंस आए हैं phd एडमिशन्स के लिए, जिसे आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कवर करेंगे। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हो phd करने में NSUT से या NSIT से, तो येस आप अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने से पहले आप इस वीडियो को देख सकते हैं। सो येस, वीडियो हेल्पफुल लगने पे आप इसे शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब तो आपको करना ही है। Okay, so yes, finally nsit.ac.in ये है वेबसाइट और इसी पे आपको विजिट करना है। यहाँ पे एडमिशन्स 2021 वाला ये सेक्शन आपको दिख रहा है ना, इसी पे क्लिक करिएगा। देन यहाँ पे ये सेक्शन ओपन होगा जिसमें you can see PhD admissions. So इसी पे यस हमें क्लिक करना है। सारी ही लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, URLs डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर लीजिएगा। सो ये पर्टिकुलर पेज है, ओके, डेडिकेटेड पोर्टल भी कह सकते हैं बिकॉज इसी के थ्रू रजिस्ट्रेशन आपको करना है। सो रजिस्ट्रेशन करने से पहले बाकी इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है देखना। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यू कैन सी ये जो स्क्रॉल हो रही है न्यूज़, इसमें देख लीजिए 30 जून से स्टार्ट हुआ है ये application form. Step by step जो डिटेल्ड प्रोसीजर है आपको कैसे अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे गिवन है। यही लिखा हुआ है नेक्स्ट वाले पॉइंट में, is explained in the link given below, read it read it carefully before starting, या फिल करने से पहले उसे पढ़ लीजिएगा फॉर मोर क्लैरिफिकेशंस और clarity I can say. Then है last date. So last date है एटीन्थ ऑफ जुलाई 2021 अप्लाई करने की, उससे पहले अप्लाई कर दीजिएगा। एंड देन यहाँ नोट में या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और भी लिखे हैं, जैसे आप पढ़ लीजिएगा प्रोसीजर। येस, उसके अलावा देखिए जो PDFs आप अपलोड करेंगे उनको नेम क्या करना है वो भी कन्वेंशन दिया हुआ है, रूल्स हैं, उसे पढ़ के उसे रीनेम कर लीजिएगा, उसके बाद आप अपलोड करेंगे। सारे ही डॉक्यूमेंट्स आप फोटो कॉपीज़ अपलोड करेंगे और सभी सेल्फ अटेस्टेड होंगी, ठीक है। तो please keep duly sign photo copies of all the documents ready for uploading, क्योंकि गूगल फॉर्म है उसमें आपको अपलोड करना होगा। देन यहाँ पे ये वाला पॉइंट आप देख सकते हैं कि अगर आप एक से ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाह रहे हैं, कर सकते हैं, तो हाँ आपको उसके लिए मोबाइल नंबर्स डिफरेंट डालने होंगे, ठीक है। तो ये जैसे सपोज़ एरर हो जाता है या आप एक से ज़्यादा अप्लाई भी करना चाहते हैं डिफरेंट ब्रांचेस में, आई एम नॉट श्योर, क्योंकि हो सकता है एंट्रेंस एक साथ हो, तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अभी हम देखते हैं वैसे इन्फॉर्मेशंस। सो येस, आप चाहें तो कर सकते हैं, बस हाँ डिफरेंट मोबाइल नंबर्स को यूज़ करना है। एंड लास्ट पॉइंट यही है कि ब्रोशर को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे यू कैन सी सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स है, वेट, सो येस एक्चुअली पहले यहाँ पे इंफॉर्मेशन ब्रोशर था जो कि अभी नहीं है बट एनीवेज देखिए सबसे पहले you can see important dates लिखी हुई हैं, सारे ही डिफरेंट पीडीएफ्स हैं, अभी हम देखेंगे। उसके बाद है research programs, vacancies, eligibility criteria and procedure, इस पर क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद है financial assistance, fee structure. So yes financial assistance भी है और नहीं भी है, तो 200 प्लस सीट्स है, हाँ 50% सीट्स पे नहीं है फेलोशिप, 50% पे है। एंड देन है एडवर्टीजमेंट, तो हम एडवर्टीजमेंट से स्टार्ट करेंगे, फिर देखेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स, फिर हम एलिजिबिलिटी देखेंगे। ओके, सो चलिए देखते हैं सबसे पहले एडवर्टीजमेंट। सो यस, ये है advertisement. You can see admission notice for teaching cum research fellows and university research fellows 2021-2022। ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, एनसीटी ऑफ दिल्ली के द्वारा बनाई गई है या गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी के द्वारा। One of the premier technical universities है इंडिया की। ओके, एंड यस इसे इंस्टीट्यूट से टेक्नोलॉजी बाद में किया गया, सॉरी आई मीन इंस्टीट्यूट से यूनिवर्सिटी किया गया 2018 में। एंड बाकी इन्फॉर्मेशन है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो नेक्स्ट पैराग्राफ है, येस ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें फेलोशिप्स बताई गई हैं। सो आपने देखा कि दो तरह के यहाँ पे नोटिस में लिखा हुआ है हेडिंग में, एक है टीचिंग कम रिसर्च फेलोज़, एक है यूनिवर्सिटी रिसर्च फेलोज़। तो जो टीचिंग कम रिसर्च फेलोज़ होंगे उन्हें टीआरएफ कहा गया है और उनकी फेलोशिप होगी 45,000 पर मंथ, और जो यूनिवर्सिटी रिसर्च फेलोज़ होंगे उनकी होगी 30,000 per month. So online applications are invited from eligible candidates. Disciplines क्या क्या हैं यहाँ पे ही देख लेते हैं। ईसीई है, आईसीई है, EE, ME, CSC, IT, civil. Civil में environmental engineering and geo informatics engineering है, देन बीएससी है, फिर मैनेजमेंट भी है, then management IEV, physics, maths, chemistry etcetera. Okay, अभी हम देखेंगे डिपार्टमेंट्स पर्टिकुलर जो स्पेसिफिक पीडीएफ है उसमें भी ये हैं वैसे डिपार्टमेंट जिसमें कि अगर आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, phd कर सकते हैं। उसके बाद कैटेगरीज हैं, फोर कैटेगरीज। फर्स्ट हैं रिसर्च फेलोज़ होंगे with NSUT teaching cum research fellow, that is 45,000 per month आपकी फेलोशिप होगी। देन नेक्स्ट होंगे यूनिवर्सिटी के रिसर्च फेलोज URF 30,000 fellowship के साथ। देन होंगे वो जो कि सेल्फ स्पॉन्सर्ड होंगे, ओके दैट इज़ आप JRF हैं, थर्ड कैटेगरी आपके लिए है। देन लास्ट है research fellow without any fellowship, so basically self finance mode, इसमें आपको कोई भी फेलोशिप नहीं मिलेगी। Then next application processing fee कितनी है, so it is rupees one thousand. And जिन्होंने इनके जो अप्रैल 2021 में फॉर्म्स आए थे उसे अप्लाई किया था या उसमें अप्लाई किया था, फ़ी सबमिट की थी, उन्हें फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। देन यहाँ पे एक अवेटेड जो रिजल्ट अवेटेड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए अगर आपके जो रिजल्ट्स हैं वो लास्ट डेट से पहले that is eighteen of July से पहले आ जाते हैं तब आप अप्लाई अप्लाई तो आप अभी कर सकते हैं, बट अगर आ जाएंगे तभी एक्सेप्ट होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। Okay, and last date eighteen July है। इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो इनका ऑर्डिनेंस है वो देख सकते हैं। अगर लिंक है, ये जो लिंक प्रोवाइड की गई है इसे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। अब हम देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट।
सो yes, ये है important dates. Eighteen July last date है, फिर स्क्रीनिंग होगी और यहाँ पे देखिए जो इंटरव्यू या उससे पहले जो रिटन टेस्ट होगा ऑनलाइन मोड से होगा और उसकी डेट है twenty six of July twenty twenty one. जो पेपर है सो पहला paper first paper research methodology का होगा, सबके लिए सेम 9:30 ए एम से, and paper two subject specific होगा। बाकी आप यहाँ इन्फॉर्मेशन टाइमिंग ये देख सकते हैं, डिपार्टमेंट वाइज है। एंड बाकी उसके बाद इंटरव्यू जो है वो आपका कब होगा, उसकी कॉल कब आएगी और ये सारी चीज़ें यहाँ पे गिवन है। सो यस, इन डेट्स को अच्छे से देख लीजिएगा। अब हम देखते हैं डिपार्टमेंट्स, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सीट्स इनटेक। सो यस, ये है पर्टिकुलर पीडीएफ जिसमें इनटेक और बाकी इन्फॉर्मेशन हैं। सो जो यूनिवर्सिटी फेलोशिप है, टीआरएफ लिखा है but basically TRF URF, okay, तो वो ओवरऑल 119 कैंडिडेट्स को मिलेगी। विदाउट यूनिवर्सिटी फेलोशिप टोटल 114 सीट्स हैं। ओके, सो यूनिवर्सिटी फेलोशिप में यूआरएफ टीआरएफ आएंगे और जो विदाउट यूनिवर्सिटी फेलोशिप है उसमें जेआरएफ भी होंगे और सेल्फ फाइनेंस्ड भी होंगे। ओके, सो यस, उसके बाद यहाँ पे you can see the departments. देखिए सीट्स दी हुई हैं but campus wise different different दी हुई हैं, इसलिए हम सीट्स नहीं देखेंगे। आप प्लीज़ आपका जो डिपार्टमेंट हो आप उसमें देख लीजिएगा एंड अपना कैंपस भी देख लीजिएगा। हाँ, डिपार्टमेंट्स की बात हम करेंगे, सो ई सी ई है, then C S C, I T, then M E mechanical, then I C E और E electrical and you know I C. उसके बाद नेक्स्ट है बी एस सी, फिर है सिविल इंजीनियरिंग, देन डिज़ाइन, उसके बाद maths, physics, chemistry, H S S and management studies. H S S में वन वन सीट्स, मैनेजमेंट स्टडीज़ में फोर फोर सीट्स, ओके, मतलब with and without fellowship. Then note में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, आप इसको पढ़ लीजिएगा, सीट से रिलेटेड है। एंड ऑर्डिनेंस पढ़ने के लिए बोला गया है, सो ऑर्डिनेंस की लिंक आप डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर लीजिएगा। एंड then phdadmission, सबसे पहले है eligibility criteria. So masters degree है अगर आपके पास engineering, technology, management, H S S, that is जिसमें अप्लाई करना चाहते हैं उसके रेलेवेंट फील्ड में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम 60% मार्क्स आपके हों या सी जी पी ए इक्विवेलेंट जो होता है वो हो, एंड ऑल्सो बैचलर्स में भी 60% मार्क्स आपके होने चाहिए। हाउएवर जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं फॉर टी आर एफ और यू आर एफ, उनके लिए रिक्वायरमेंट है मास्टर्स डिग्री में 70% minimum marks and bachelors में 60% minimum marks. And then in case equivalence between percentage of marks and CGPA is not defined by the university from where candidate has obtained the degree, तो उसके मतलब अगर जो यूनिवर्सिटी है जिसने सी जी पी ए और परसेंटेज जो भी दिया है उसमें इक्विवेलेंस नहीं है तो आप U G C A I C T E का क्राइटेरिया देख सकते हैं, वही एप्लीकेबल होगा। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप कंसर्न डिपार्टमेंट की भी वेबसाइट्स पे विजिट कर सकते हैं। Then categories, yes T R F U R F है विद फेलोशिप में, एंड उसके बाद नेक्स्ट बी कैटेगरी है स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स या मतलब जे आर एफ हैं जो। उसके बाद लास्ट है C self financed mode. Then reservations तो जैसे होते हैं गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग वही होंगे। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सो यस, टू स्टेज का प्रोसेस है। पहले एंट्रेंस टेस्ट होगा, क्वालिफाई होगा, मतलब क्वालिफाई करेंगे तब इंटरव्यू होगा। सो, दो स्टेज हो गए, entrance and then interview, and then qualify करेंगे, इंटरव्यू देंगे। सो उसमें आपको अपना एक प्रेजेंटेशन प्रेजेंट करना होगा। उसमें ऑब्वियसली जो भी रिसर्च इंटरेस्ट है, एरिया है, उससे रिलेटेड प्रेजेंटेशन होगा। फिर यहाँ कमेटी लिखी हुई है, ये पॉइंट्स भी देख लीजिएगा क्या क्या उसमें पूछा जाएगा एक्सेट्रा, क्या क्या लाइक किस बेसिस पे आपको जज किया जाएगा। देन है बी पॉइंट, जिसमें ऑब्वियसली क्योंकि टीचिंग का असिस्टेंस है तो उससे रिलेटेड लिखा हुआ है, teaching interest and all. Then final merit list देख सकते हैं किस बेसिस पे बनेगी, फिर सिलेबस क्या है, ओके। एंड देन है यहाँ पे ई पॉइंट, जिसमें लिखा है एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बेसिस पे कोई भी रिलैक्सेशन एज सच नहीं दिया जाएगा। दैट इज सबको एंट्रेंस और इंटरव्यू दोनों में ही अपेयर करना है, जो भी जे आर एफ हैं या नहीं है, इट डजेंट मैटर्स। उसके बाद प्रोजेक्ट स्टाफ, फिर बाकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे गिवन है, आप इसको देख सकते हैं। सो यस, ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन जो कि इंपॉर्टेंट थी। आई होप कि वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। एंड यस, कोई और इशू है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इनका हेल्प डेस्क है, होम पेज पे दिया हुआ है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड यस, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं। That is it for today. Thank you so much for watching.